ओके, हेलो चैर्टर्स, माई नेम इस जोईट एंड यो वाचिंग रसल चैर्टर्स आप लोग जानते हैं, डबल और नथिंग और उसके बाद फाइटर फेस्ट, दोने इवेंट आप लोग एसकते हैं, सक्सेस्फुल थे, दोने मी रेस्लिंग काफी कमाल की थी, और फैंस को यहाँ पर जैसा लग रहा था, एडबलो के बारे में उन्होंने वैसे ही करके दिख हो सकता है, यहाँ वाला सेग्मेट कॉंट्रवर्शल बन जाए, क्योंकि यहाँ पर वो यह कह रहे हैं, कि वो क्या कुछ यहाँ पर कहेंगे, उनका मैच भी एड़म हैंग में पेज के साथ, उन्होंने यह भी कहा कि कैसे वो एडबलो को यहां तक लिया है, उन्होंने क्या हो पाता है, नेक्स इपडेट की तरह बढ़ते हैं, जो कि चुड़ी है, इस अफ़ते की स्मैग्डॉन लाइफ की वियर्शिप से, इस अफ़ते की स्मैग्डॉन लाइफ की एपिसोड की बात करें, तो रॉस से काफी ज़्यादा बहतर था, यहाँ पर हमें कैविन ओमन्स अगर है, तो उसका मतलब यह नहीं की, डॉल लाइफ को रेटिंग्स बेची मिले, क्योंकि फैंस यहाँ पर यह एक्सपेक कर रहे होंगे कि यार, रॉ इतनी बेकार गई है, तो इस मैग्डॉन लाइफ में भी क्या कुछ होगा, लेकिन फिर भी रेटिंग्स के मानले में और पहले मैं इतने जदा नहीं देखता था कि किसी पेपर वी से पहले अगर रॉस मैग्डॉन लाइफ हो रही है, तो इसकी रेटिंग्स नीचे जाए, लेकिन अब ऐसा होने लगा, और सावब बात पहले चल ले कि डिवल लोबली रेटिंग्स और वीवर्शिप के मामले शेन मिक्मैन एंड्रू मैकेंटायर, तो डिवल डोबली ने यहाँ पर एक नई टीशिट निकाली है, और जोगी आप लोग देख सकते हैं आपके स्क्रिन के उपर, यहाँ टीशिट पर सामने जो लाइन लिखी हुई है, वो है वी रन दिस यार्ड और यहाँ पर हमें दो लेकर के डॉक्स हैं, जहाँ पर ऐसे लोग होते हैं जो कि मरने के बाद ही आते हैं, तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो डिजाइन के साबसे और आइडिया बहुत ही तगली तरीके से डिवल डोबली ने लगाया है, अब क्या यह टीशिट फैन के अंडर्टेकर और रोम नाम को लेकर, तो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लेकिता है, लाइक ज़रूर कर देना, इसके अलावा आप लोग कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को ओन, तकि आपको मारे चैनल पर इसी तरह से प्रो रेस्लिंग से जोड़ी सारी बाते जानने को मिलती रहें, so see you guys in my next video